इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए वेल्कम टू बिबिनियोज दुनिया में कई तरह के फल होते हैं, आपने भी कई प्रकार के फल खाये होंगे जैसे हरे अंगूर, काले अंगूर, हरे सेब या फिर लाल सेब आदी आपने बाजारों में सेब की कई प्रजाती भी देखी होंगी इन में से कई सेब लाल, हरे और हलके पीले रंग में भी आते हैं दुनिया के 20 से भी जादा देशों में अब तक 200 से भी जादा किसम के सेब उगाए जा चुके हैं लेकिन क्या आपने काले रंग या फिर बैंगनी रंग के सेब के बारे में कभी सुना है गहरे बैंगनी रंग के इस सेब को ब्लैक डायमंड एपल भी कहा जाता है ये दुरलफ सेब बहुत ही कम जगों पर पाया जाता है ये सेब शहच से भी मीठी होती है तिबबत की पहाड़ियों पर उगाय जाने वाला ये सेब देखने पर काला या बैगनी दिखाई देता है आपको बता दे कि समुद्र तल से करीब 3100 मिटर की उचाई पर इस सेब की खेती की जाती है जादा उचाई की वज़े से जिस जगे पर इस सेब को उगाय जाता है वहाँ दीन और रात के तापमान में काफी अंतर होता है दीन में पढ़ने वाली अल्ट्रा वॉयलेट किरनों की वज़े से इन सेबों का रंग बैंगनी हो जाता है यह अद्बूत सेब सिर्फ तिबबत की पहाडियों पर उगाई जाती है यहाँ पर इसे हुआ न्यू के नाम से जाना जाता है सेब उगाने वाले किसानों के लिए ब्लैक डाइमंड सेब किसी रहस्य से कम नहीं है ब्लैक एपल के ताजे फल को देखने पर ऐसा लगता है जैसे उस पर मोम लगाया गया हो क्योंकि इसका टेक्स्चर देखने में बेहद आकर्शक होता है ऐसा नहीं है कि इस किसम के सेब की खेती बहुत दिनों से हो रही है ब्लैक एपल की खेती साल 2015 से शुरू है तीन साल से अभी तक इसकी खेती बहुत बढ़िया नहीं हुई बता दे कि चुनिंदा पेडों पर ही ये फल लग रहे है और इन सेबों की सबसे अधिक खपत बिजिंग, शंगाई, गुआंग जो और शेंजेन के सुपर मार्केट्स में होती है ब्लैक डाइमंड सेब की कीमत की अगर बात करे तो एक सेब की कीमत 500 रुपे होती है तो दोस्तों क्या आपने ये सेब को कभी देखा है आप हमें कमेंट करके जरूर बताए इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही वीडियो को लाइक करे और जादा से जादा शेयर करे और इसी तरह की रोचक खबरे पाने के लिए आज ही अमरे चैनल को सब्सक्राइब करे थैंक यू